बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपकी फैमिली फिजिशियन Dr. Kausar आपसे हेल्थ केयर चैनल में मुखातिब हूँ। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक है polycystic ovarian syndrome. हमें बहुत सारे लोगों ने कमेंट बॉक्स में इस disease के बारे में सवालात पूछे, तो मैंने सोचा कि एक वीडियो बनाई जाए और अगर आप ये वीडियो आखिर तक देखेंगे तो आपको काफ़ी सवालात के जवाब मिल जाएंगे। Polycystic ovarian syndrome आज की रिप्रोडक्टिव ख़वातीन का सबसे बड़ा मसला है। हर छः से सात में से एक ख़ातून जो है उसको polycystic ovarian syndrome है और इसके लिए बहुत सारे लोग डॉक्टर्स के पास कंसल्ट करने के लिए आते हैं। अब इसके लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि आप नॉर्मल साइकिल को समझें ताकि आपको अंदाज़ा हो कि पॉलीसिस्टिक में क्या हो रहा है। नॉर्मली ये होता है कि हर महीने कुछ एग्स जो हैं वो हमारी ovaries में मैच्योर होना शुरू होते हैं और आहिस्ता आहिस्ता जब वो बड़े होते हैं तो तकरीबन पीरियड्स के चौदहवें या पंद्रहवें दिन जो एग है फॉलिकल रप्चर होता है और एग रिलीज़ हो जाता है। इसको हम ओवल्यूशन कहते हैं। और अब अगर प्रेगनेंसी के चांसेस भी इस वक्त ज़्यादा होते हैं और अगर प्रेगनेंसी नहीं होती तो अगले दो हफ्ते में आपको पीरियड्स हो जाते हैं। और इसी तरह से ये साइकिल जो है आपका डिपेंड करता है आ, हमारे पिट्यूटरी के दो हार्मोन्स पे, एफ एस एच और एल एच जिनको हम कहते हैं। नॉर्मली इस तरह से आपका साइकिल चल रहा होता है। अब polycystic ovarian syndrome में क्या होता है कि बहुत सारे एग्स जो हैं वो मैच्योर होना शुरू होते हैं, लेकिन वो अपनी फुल मैच्योरिटी तक नहीं पहुंचते, जिसकी वजह से एग जो है वो फॉलिकल से रिलीज़ नहीं होता, यानी ओवल्यूशन नहीं हो रही और उसकी वजह से आपके एक तो प्रेगनेंसी नहीं हो सकती, दूसरा पीरियड्स जो हैं वो अपसेट हो जाते हैं। और अगर हम ओवरी की तरफ देखें तो ओवरी का साइज़ बड़ा हो जाता है और ओवरी के अंदर अगर अल्ट्रासाउंड में छोटे छोटे सिस्ट नज़र आना शुरू हो जाते हैं। ओवरी के कुछ सेल्स जो हैं वो मेल हार्मोन्स बनाना शुरू हो जाते हैं जिनको हम एंड्रोजेंस कहते हैं, और उनका लेवल भी आपकी बॉडी में ज़्यादा हो जाता है, जिसकी वजह से polycystic ovarian disease के बहुत सारी सिम्टम्स जो हैं वो ज़ाहिर होती हैं।
अगर हम इसकी causes की तरफ आएँ तो बहुत सारे फैक्टर्स जो हैं वो पार्ट प्ले करते हैं। उनमें सबसे बड़ा फैक्टर हेरिडिटरी है, यानी अगर आपकी अम्मी है, बहन है, आपकी खाला है, फैमिली में polycystic ovarian syndrome चल रहा है तो बच्चियों में आने का भी बहुत ज़्यादा चांस होता है। इसके अलावा आपकी जो अगर फैमिली में डायबिटीज़ की हिस्ट्री है वो भी एक फैक्टर है। ओबेसिटी है जो कि आजकल का एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, क्योंकि बच्चियों का लाइफस्टाइल बहुत सेडेंट्री है, excersise पे ज़्यादा तवज्जो नहीं करती, ज़्यादा देर मोबाइल पे, कंप्यूटर पे दिन रात बैठे रहना और जंक फूड खाना, उसकी वजह से ओबेसिटी बहुत कॉमन है। इसके अलावा इंसुलिन की रेजिस्टेंस हो जाती है। इंसुलिन की रेजिस्टेंस क्या है कि आपका जो पेनक्रियास है, जब कार्बोहाइड्रेट हम खाते हैं तो वो ग्लूकोज में कन्वर्ट होता है, ग्लूकोज ब्लड में आता है और पेनक्रियास इंसुलिन बना रहा है। इंसुलिन जो है वो सेल्स के ऊपर एक्ट करती है, जिसकी वजह से ये ग्लूकोज सेल्स के अंदर जाता है और एनर्जी के तौर पे हम इसको यूटिलाइज़ करते हैं। लेकिन जब इंसुलिन की रेजिस्टेंस हो तो ये इंसुलिन सेल्स के ऊपर एक्ट नहीं कर सकती और ब्लड के अंदर आपका ग्लूकोज का लेवल भी ज़्यादा हो जाता है, इंसुलिन का लेवल भी ज़्यादा हो जाता है और आपका मेटाबॉलिज्म ग्लूकोज का, फैट्स का ख़राब हो जाता है और जिस्म पर ज़्यादा चर्बी आना शुरू हो जाती है। इसके अगर साइन सिम्टम्स में आए तो वो डिपेंड करता है कि मरीज़ किस स्टेज पे आपके पास आ रहा है। फ़र्ज़ करें अगर छोटी बच्चियां हैं वो ज़्यादातर पीरियड्स के प्रॉब्लम की वजह से आती हैं। 75% पीरियड्स की प्रॉब्लम से बच्चे डॉक्टर के पास आते हैं। पीरियड्स के प्रॉब्लम क्या हो सकते हैं? किसी को बिल्कुल पीरियड्स कम हो गए हैं, स्पॉटिंग हो रही है, किसी को दिन चढ़ के आना शुरू हुए हैं, किसी को दो दो तीन तीन महीने के बाद आते हैं और जब आते हैं तो बहुत ज़्यादा आते हैं, जिसकी वजह से सारा उनका जो सिस्टम है वो अपसेट हो जाता है। इसके अलावा कुछ बच्चियाँ आती हैं मोटापे की वजह से, कुछ बच्चियाँ जिस्म पे बहुत ज़्यादा बाल आने की सूरत में डॉक्टर से रुजू करती हैं, जैसे कि फेस पे बहुत बाल आ गए हैं, आपको जो है ना बार बार थ्रेडिंग करना पड़ती है, आर्म्स पे आ गए हैं, पेट पे आ गए हैं। और मैरिड ख़वातीन उस वक्त आती हैं जब वो शादी के बाद बच्चे को कंसीव नहीं कर सकती। तो इन सारे सूरतों में डॉक्टर जो है वो आपकी एक तकरीबन डिटेल जब हिस्ट्री लेता है तो उसको काफ़ी चीज़ों का पता चल जाता है। और कुछ टेस्ट शायद वो करवाए जिसमें कुछ हार्मोनल टेस्ट होते हैं, उसमें एफ एस एच का लेवल, एल एच का लेवल और टेस्टोस्टेरोन का लेवल जो है वो देखा जाता है।
अल्ट्रासाउंड पेल्विस जो है वो भी एडवाइस कर सकता है वो आपको, लेकिन ये तकरीबन 30 टू 40 परसेंट केसेस होते हैं जिनके अंदर अल्ट्रासाउंड में ovaries में छोटे छोटे सिस्ट नज़र आते हैं और कुछ लोगों की ovaries क्लियर भी हो सकती हैं। पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिज़ीज़ की ट्रीटमेंट जो है उसका सबसे मेन फैक्टर है वेट मेंटेन करना, क्योंकि वेट जैसे ही आपका कम होगा आपकी ovaries में जो ओवुलेशन है वो स्टार्ट हो जाएगी, जिससे पीरियड्स का मसला भी हल होगा और आपकी जो जो लोग कंसीव करना चाहते हैं वो कंसीव भी कर सकेंगे। अब वेट रिडक्शन के लिए आपने क्या करना है कि दो चीज़ों को स्ट्रिक्टली फॉलो करना है। एक तो अपनी डाइट का ख़ास ख्याल करना है, क्योंकि डाइट में आपको प्रोटीन की इंटेक ज़्यादा करनी है, कार्बोहाइड्रेट्स को कम कर दें और कार्बोहाइड्रेट्स अगर आपको इस्तेमाल करने भी हैं तो चक्की का आटा, ब्राउन ब्रेड या इसी तरह की दूसरी चीज़ें जिनमें ज़्यादा फाइबर हो वो इस्तेमाल कर सकती हैं। और इसके अलावा आपने जंक फूड को अवॉइड करना है, शुगरी आइटम्स छोड़ दें, बेकरी के आइटम्स छोड़ दें और ऑयली जो फूड्स हैं उनसे परहेज़ करना है। excersise आपको ज़रा इतने आराम से नहीं करनी कि जैसे सड़क पे आप जा रहे हो, दो औरतें टहलती हुई बातें करती हुई जा रही हैं, इस तरह की excersise से पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिज़ीज़ के मरीज़ को अफेक्ट ही नहीं होगा। इसके लिए आपको थोड़ी विगरस excersise की ज़रूरत होगी। तकरीबन 30 मिनट से लेके एक घंटे की आपको ठीक ठाक excersise करनी है। आप जॉगिंग कर सकते हैं, साइकिलिंग करें, स्पोर्ट्स खेलें, यानी ऐसी excersise हो जिससे आपको अच्छे तरीके से सांस चढ़े और लगे कि आपकी कैलोरीज बहुत ज़्यादा यूज़ हुई हैं। और इसके अलावा डॉक्टर आपको, अगर आप मैरिड नहीं हैं, डॉक्टर आपको फैमिली प्लानिंग पिल भी इस्तेमाल करने के लिए कह सकता है, क्योंकि इसमें कंबाइंड हार्मोन्स होते हैं जो कि आपके हार्मोनल बैलेंस को सही कर देंगे। इसके अलावा कुछ लोगों को इंसुलिन रेजिस्टेंस को कम करने के लिए मेटफॉर्मिन जो है वो भी प्रिस्क्राइब की जाती है। दूसरी तरफ अगर हम मैरिड ख़वातीन पर आएँ, जो लोग कंसीव करना चाहते हैं, उनके लिए भी सबसे पहले ये ज़रूरी है कि वो अपना वेट जो है उसको कंट्रोल में करें। और फिर भी अगर ओवुलेशन स्टार्ट नहीं होती तो ओवुलेशन स्टार्ट करने के लिए डॉक्टर कुछ मेडिसिन्स आपको दे सकते हैं, जैसे क्लोमिड वगैरह, और ताकि वो कुछ साइकिल्स के लिए आप इस्तेमाल करें। अगर फिर भी फ़र्क नहीं पड़ता तो अगली ऑप्शन जो है इन विट्रो फर्टिलाइजेशन यानी आईवीएफ की होती है। कुछ लोगों को अगर उससे भी फ़र्क नहीं पड़ा तो आखिरी ऑप्शन जो है वो सर्जरी की होती है। सर्जरी में लेप्रोस्कोपिक डायथर्मी करते हैं, जिससे ovaries का कुछ हिस्सा जो है डिस्ट्रॉय कर देते हैं। ये इसलिए करते हैं कि जो मेल हार्मोन प्रोड्यूस कर रही है ओवरी, वो प्रोडक्शन उनकी कम हो जाए। इसमें भी दो तीन महीने के बाद पेशेंट्स जो हैं उनकी ओवुलेशन स्टार्ट हो जाती है और वो कंसीव कर सकते हैं। अब देखना यह है कि polycystic ovarian syndrome के साथ औरतें कंसीव करती हैं, ऐसा नहीं है कि ये औरतें कंसीव नहीं कर सकती, लेकिन जब वो कंसीव कर लें तो उनको बहुत ज़्यादा ख्याल करने की ज़रूरत है, क्योंकि एक तो उनके अंदर चांस बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं मिसकैरेज के, प्रीमेच्योर लेबर के, और इसके अलावा उनको जेस्टेशनल डायबिटीज़ हो सकती है। तो इन चीज़ों का आपने ख़ास ख्याल करना है। पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज़ की कुछ लॉन्ग टर्म कॉम्प्लिकेशंस भी होती हैं। उनमें सबसे पहले तो डायबिटीज़ है, फिर हार्ट डिजीज़ है, क्योंकि ब्लड प्रेशर भी ज़्यादा हो जाता है, आपका लिपिड में कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा हो जाता है और स्ट्रोक के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। इसके अलावा आपको एंडोमेट्रियल कैंसर यानी यूट्रस की जो अंदर की झिल्ली होती है उसको एंडोमेट्रियम कहते हैं, उसका कैंसर भी हो सकता है। उम्मीद है आज की वीडियो से आपको polycystic ovarian syndrome के बारे में काफ़ी मालूमात मिली होंगी। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।